हेलो एवरीवन, आज मैं कृषि अभियंत्रण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बता रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है, किसी फसल में पहला पानी लगने और अंतिम पानी लगने के बीच के समय को क्या कहते हैं? तो पहला ऑप्शन है ड्यूटी, दूसरा बेस, तीसरा डेल्टा, चौथा है समग्र कमांड क्षेत्र। इसमें सही आंसर है बेस। नेक्स्ट, फसल के पूरे बेस समय में दिए गए पानी की कुल गहराई कहलाती है। पहला ड्यूटी, दूसरा डेल्टा, तीसरा फसल अनुपात, चौथा आकृष्ट क्षेत्र। इसमें बी ऑप्शन, इसे डेल्टा कहते हैं। पूरे बेस समय में दिए गए पानी की कुल गहराई को डेल्टा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूं की फसल का बेस है 120 दिन, 100 दिन, 200 दिन, 320 दिन। इसमें सही उत्तर है 320 दिन। इंजन के वाल्व को खोलने या बंद करने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? क्रैंकशाफ्ट, कैमशाफ्ट, संयोजी छड़ या गतिपाल पहिया। तो सही उत्तर है दूसरा option camshaft. Next question, piston और सिलेंडर की दीवारों के बीच खाली स्थान को कहते हैं। Piston clearance, cylinder clearance, oil ring या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसमें पहला option piston clearance, option number A piston clearance is right answer. संपीड़न छल्ले लगे होते हैं सिलेंडर पर, पिस्टन पर, क्रैंकशाफ्ट पर या कैमशाफ्ट पर। तो सही उत्तर है पिस्टन पर। चार स्ट्रोक चक्र इंजन में शक्ति उत्पन्न होती है। क्रैंकशाफ्ट का एक चक्कर पूरा होने में, क्रैंकशाफ्ट के दो चक्कर पूरा होने में या क्रैंकशाफ्ट के तीन चक्कर पूरा होने पर या क्रैंकशाफ्ट के चार चक्कर पूरा होने पर। इसमें सही उत्तर दूसरा है, क्रैंकशाफ्ट के दो चक्कर पूरा होने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंजन का सिलेंडर ब्लॉक किस धातु का बना होता है? ढलवा लोहे का, मृदु इस्पात का, पिटवा लोहे का या पीतल का? सही उत्तर है ढलवा लोहे का। पिस्टन जुड़ा होता है कैमशाफ्ट से, क्रैंकशाफ्ट से, संयोजी छड़ से या सिलेंडर हेड से। तो संयोजी छड़ या कनेक्टिंग रॉड इसको कहते हैं। ऑप्शन सी इज राइट, संयोजी छड़।
दो चक्र इंजन में शक्ति उत्पन्न होती है क्रैंकशाफ्ट के चार चक्कर पूरा होने पर, क्रैंकशाफ्ट के छः चक्कर पूरा होने पर, क्रैंकशाफ्ट के दो चक्कर पूरा होने पर या क्रैंकशाफ्ट के एक चक्कर पूरा होने पर। तो इसमें सही उत्तर चौथा ऑप्शन है, क्रैंकशाफ्ट के एक चक्कर पूरा होने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैमशाफ्ट का एक चक्कर पूरा घूमने पर इंटेक वाल्व तथा एग्जॉस्ट वाल्व कितनी बार खुलता है? एक बार, दो बार, तीन बार या कभी नहीं खुलता? तो इसमें उत्तर होगा एक बार, पहला ऑप्शन। एक बार इंटेक वाल्व या एग्जॉस्ट वाल्व, एक बार इंटेक वाल्व तथा एग्जॉस्ट वाल्व खुलने पर क्रैंकशाफ्ट को कितना डिग्री घूमना पड़ता है? 180 डिग्री, 360 डिग्री, 540 डिग्री या 720 डिग्री। तो इसमें सही उत्तर है 720 डिग्री घूमना पड़ता है। पिस्टन का विस्थापन निकालने का सूत्र है पाई बटे चार गुणे डी स्क्वायर गुणे एल, पाई बटे चार गुणे डी स्क्वायर गुणे एल, पाई बटे चार गुणे डी गुणे एल, पाई बटे चार गुणे डी गुणे एल स्क्वायर। इसमें ए और बी ऑप्शन दोनों सेम दे दिया है, इसलिए दोनों सही है। ये कहीं पे मिसप्रिंट हो गया है, एक ही सही होना चाहिए, लेकिन five pi upon four into D square into L, this is right. Next question, Engine का आकार होता है डी गुणे L centimetre, D plus L centimetre, D plus L upon two या डी गुणे एल अपान टू। तो पहला ऑप्शन सही है, डी गुणे L. Next question, diesel engine में कंप्रेसर प्रेशर या संपीड़न दबाव होता है 10 से 20 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर, 20 से 30 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर, 30 से 40 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर या 50 से 60 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर। तो इसमें सही उत्तर आपका होगा 30 से 40, सी ऑप्शन, 30 से 40 केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, डीजल इंजन में संपीड़न तापक्रम होता है 400 से 500 डिग्री फ़ारेनहाइट, 850 से 1000 डिग्री फ़ारेनहाइट, 400 से 500 डिग्री फ़ारेनहाइट। इसमें एक ही ऑप्शन दो बार दे दिया है, 850 से 1000 डिग्री फ़ारेनहाइट, यानी चारों ऑप्शन रिपीट हो गया है। तो लेकिन सही उत्तर बी और डी, 850 से 1000 ये वाला सही है। डीजल इंजन का संपीड़न अनुपात होता है चौदह अनुपात एक से इक्कीस अनुपात एक, पाँच अनुपात एक से आठ अनुपात एक, आठ अनुपात एक से चौदह अनुपात एक या वन इस टू टू से थ्री इस टू वन। इसमें पहला ऑप्शन सही है, चौदह अनुपात एक से इक्कीस अनुपात एक। अगला क्वेश्चन, डीजल इंजन में फ्यूल की आपूर्ति किसके द्वारा होती है? कार्बोरेटर के द्वारा, फ्यूल इंजेक्शन के द्वारा या थ्रॉटल द्वारा या फ्यूल लिफ्ट द्वारा? तो बी ऑप्शन सही है, फ्यूल इंजेक्शन द्वारा। पेट्रोल इंजन में संपीड़न दबाव कितना होता है? पाँच से नौ किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर, तीस से चालीस किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर, पंद्रह से तीस किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर या चालीस से पचास किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर। इसमें पहला ऑप्शन सही है, पाँच से नौ किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेट्रोल इंजन में संपीड़न तापक्रम कितना होता है? 200 से 400 डिग्री फ़ारेनहाइट, 400 से 500 डिग्री फ़ारेनहाइट, 500 से 600 डिग्री फ़ारेनहाइट या 600 से 700 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इसमें सही उत्तर होगा 400 से 500, यानी बी ऑप्शन सही। पेट्रोल इंजन में कंप्रेसर रेशियो या संपीड़न अनुपात होता है पाँच अनुपात एक से आठ अनुपात एक, आठ अनुपात एक से बारह अनुपात एक, चौदह अनुपात एक से इक्कीस अनुपात एक, इनमें से कोई नहीं। इसमें पहला सही है, पाँच अनुपात एक से आठ अनुपात एक। डीजल इंजन के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? डीजल इंजन के वृषण स्ट्रोक में केवल वायु सिलेंडर केवल वायु सिलेंडर में ली जाती है, सही है। डीजल इंजन के कंप्रेशन स्ट्रोक में वायु को पिस्टन के द्वारा दबाया जाता है, ये भी सही है। डीजल इंजन संपीड़न तापक्रम 400 से 500 डिग्री फ़ारेनहाइट, ये गलत है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे सही होगी। ट्रैक्टर के गियर बॉक्स में कौन सा ऑयल होता है? S A E S E का फुल फॉर्म है society of automobile engineers. S E बीस, एस ई तीस, एस ई चालीस, एस ई नब्बे। चौथा ऑप्शन सही है, एस ई नब्बे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें इंजन की शक्ति को ट्रांसमिशन से जोड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? गियर बॉक्स, क्लच, विभेदक, स्ट्रोक। क्लच सही है। स्टेटर मोटर का कौन सा भाग होता है? घूमने वाला भाग, स्थिर भाग, आगे पीछे चलने वाला भाग, इनमें स्थिर भाग, बी ऑप्शन सही है। तो इस प्रकार ये कृषि अभियंत्रण का कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपके आने वाली परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसको आप ज़रूर रिवीजन करिए। Thank you.